Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज से हम एक सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम फोर्थ ईयर की मटीरिया मेडिका की सारी मेडिसिन कवर करेंगे और ये मैंने नोट्स प्रिपेयर किए हैं, इनसे हम पढ़ेंगे। तो इस नोट्स में मैंने बोरिक का सब कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लिए हैं बोरिक से, और कैंट से जो मेडिसिन कैंट में दी गई हैं और उनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो वो डिस्कस करेंगे, और इसी के साथ साथ एलन और एस के दुबे के भी सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Abrotanum Abrotanum के प्रूवर हैं डॉक्टर कसिंग और इसका कॉमन नेम है सदर्न वुड, जिस जिसे हम लेडीज़ लव भी बोलते हैं। इसकी फैमिली है कंपोजिटी। इंट्रोडक्शन में the mother tincture prepared from fresh leaves of plant grows in southern Europe. जो मदर टिंचर है वो किससे बनता है? सदर्न वुड जो प्लांट है लेडीज़ लव जिसे Abrotanum बोला है, उसकी फ्रेश लीव से प्रिपेयर किए जाते हैं। और ये कहाँ ग्रो करते हैं? इसे सदर्न वुड क्यों बोला है? क्योंकि ये साउथ यूरोप, सदर्न यूरोप में ग्रो करते हैं। Remedy often require in cases of marasmus in children and for rheumatism caused by check diarrhoea. तो किस चीज़ की ये बहुत अच्छी मेडिसिन है? रेमेडी बोला है इसे। रेमेडी कब ये रिक्वायर होती है? मैरासमस, अगर बच्चों में मैरासमस देखने को मिल रहा है, और दूसरा रूमेटिज्म, अगर रूमेटिज्म के साथ साथ डायरिया देखने को मिल रहा है तो हम Abrotanum देंगे। रेमेडी फॉर मेटास्टेसिस, और किसके लिए अच्छी मेडिसिन है? रेमेडी किसके लिए? मेटास्टेसिस के लिए। अब इसकी पैथोजेनेसिस और क्लिनिकल देखते हैं। प्रोमिनेंट ऑल्टरनेट एक्शन, इसका जो एक्शन है प्रोमिनेंट है और ऑल्टरनेट है। Act on GIT system, GIT पे एक्ट करती है और क्या कॉज करेगी? इंडाइजेशन कॉज करेगी। Produce rheumatic and gouty disease, और क्या करती है? रूमेटिक और गाउटी डिसीज प्रोड्यूस करती है। तो इसका स्पेयर ऑफ एक्शन मेनली कहाँ देखने को मिलेगा? जीआईटी में और जॉइंट्स में, ठीक है। गाउट में देते हैं, चिलब्लेन्स के केसेस में देते हैं, हेक्टिक फीवर में, गाउट फिर से आ गया। हाइड्रोसील, लेंटेरिया, लेंटेरिया क्या होता है कि फूड को अगर जो हमने फूड लिया और वो बिना डाइजेस्ट हुए स्टूल में पास हो जाए तो उसे ऐसी कंडीशन को लेंटेरिया कहते हैं। हेमरॉइड्स में देते हैं, और ट्यूबरकुलर अगर प्लूरिसी हो रही है तो उस केस में देंगे ब्लीडिंग फ्रॉम अम्बलाइकस। अब ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर मेडिसिन में ये देखने को नहीं मिलेगा। अगर अम्बलाइकस से ब्लड निकल रहा है तो उसके केस में हम Abrotanum देते हैं। स्पेयर ऑफ एक्शन देखें तो हमने देखा जीआईटी पे एक्ट करती है, नर्व पे, माइंड पे, फाइब्रस टिश्यूज पे और सेरस मेम्ब्रेन्स पे। अब इसका कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं। एक बार अगर हमने स्पेयर ऑफ एक्शन पढ़ लिया, पैथोजेनेसिस पढ़ ली, तो एक बार ये समझते हैं कि इसका वर्क क्या है, कैसे एक्ट करती है, कैसे काम करती है। अब इसे याद करना है हमें, तो क्या ध्यान में रखें कि Abrotanum होती है वो दुबले पतले बच्चों के लिए होती है। मैरासमस के लिए दे रहे हैं तो दुबले पतले बच्चों के लिए, एकदम मैरासमस के लिए। तो Abrotanum अगर दुबले पतले हैं तो किस कारण से हो सकते हैं? या तो खाना ढंग से नहीं मिल रहा, ये खाना शरीर को नहीं लग रहा। तो Abrotanum का एक जो फीचर है वो क्या है, ये खाता भी है फिर भी दुबला पतला होता है। तो इसमें क्या तीन चीज़ें इसमें ध्यान रखेंगे हम कि नहीं हो रही, क्या नहीं हो रहा, डाइजेशन नहीं हो रहा क्योंकि इंडाइजेस्टेड अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल्स आ रहे हैं स्टूल में, लेंटेरिया हो रहा है। उसके अलावा अगर डाइजेशन हो रहा है तो एसिमिलेट नहीं हो रहा होगा तभी, और अगर एसिमिलेट भी हो रहा है तो खाना ऐसा ले रहा होगा कि प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा होगा, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। उसके अलावा हमने देखा मेटास्टेसिस। मेटास्टेसिस यहाँ पर कैंसर वाला नहीं है, मेटास्टेसिस का मतलब है यहाँ पर कि ऑल्टरनेट कंडीशन होगी। ये हमने यहाँ पर देखा था प्रोमिनेंट ऑल्टरनेट एक्शन, मतलब कभी ये दिक्कत है तो कभी ये दिक्कत है, कभी दूसरी दिक्कत, कभी कुछ और, कभी कुछ और। अब कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं। Marasmus of children with marked emaciation. Marasmus बच्चों में मैरासमस अगर है, उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा इमेशिएशन है, बहुत ज़्यादा वीकनेस है, तो उस केस में देते हैं। मैरासमस क्या होता है? बहुत ज़्यादा मेल न्यूट्रिशन, मतलब न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है, बहुत ज़्यादा मेल न्यूट्रिशन है, उसके साथ साथ एनर्जी की भी डेफिशिएंसी है, मतलब डाइजेशन तो हो ही नहीं रहा, एसिमिलेशन हो नहीं रहा, उसके साथ साथ न्यूट्रिशन भी नहीं मिल रहा, ठीक है। स्किन स्पेशली ऑफ लेग्स। अब क्या है, मैरासमस है बच्चों में, इमेशिएशन है, दुबले पतले हैं, दुबले पतले हैं, खासकर जो इसके लेग्स हैं उनमें इमेशिएशन देखने को मिलेगा, आयोडम, सेनिकुला और ट्यूबरकुलम। इसी के साथ ये नोट दिया है, स्टिकी नोट इसमें दिया है लाइकोपोडियम, नेट्रम्यूर और सोराइनम। ये भी मैरासमस की है बच्चों में, लेकिन ये किसकी, Abrotanum की अपोजिट है, मतलब लेग्स में किसका देखने को मिल रहा है, आयोडम, सेनिकुला और ट्यूबरकुलनम, और अपर बॉडी में कहाँ देखने को मिलेगा, लाइकोपोडियम, नेट्रम्यूर और सोराइनम। तो एलिन्स की नोट में बताया है कि नीचे की जो बॉडी होगी इसकी, वहाँ से इमेशिएशन शुरू होगा। तो अगर चेहरे से आप देखोगे तो आपको लगेगा नहीं कि बच्चा पतला है, लेकिन टांगें बहुत पतली होंगी। वहीं लाइकोपोडियम, नेट्रम्यूर और सोराइनम में क्या है, उल्टा। Emaciation begin begins in lower limbs and gradually spreads upward. ये कैंट की लाइन है कि इमेशिएशन लोअर लिम्ब से शुरू होगा और धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएगा। So that face face is last affected और लीस्ट अफेक्टेड, मतलब चेहरे पे कम असर दिखेगा और बाद में जाके दिखेगा। मतलब सबसे पहले क्या है, टांगें दुबली पतली होंगी। Abrotanum अपोजिट किसका है, लाइकोपोडियम, नेटम्यूर और सोराइनम, ठीक है, ये हमने देख लिया। अब माइंड देखते हैं, तो हमें वो सब याद रखना है कि कैसा है। अब दुबला पतला है, अब कहते हैं कि इसको खाना नहीं लगता, बहुत गुस्से गुस्से है इसलिए खाना नहीं लगता, कहते हैं कुछ लोग। तो कैसा होगा बच्चा, इल नेचर्ड होगा, इरिटेबल होगा, क्रॉस होगा, डेस्पोडेंट, वॉयलेंट, बहुत ज़्यादा वॉयलेंट होगा। और ये इंपॉर्टेंट है, इनह्यूमन, इनह्यूमन Abrotanum में ही देखने को आप, आपको मिलेगा। इससे बहुत ज़्यादा क्रूअल है, इनह्यूमन है, would like to do something cruel and destructive, ऐसा कुछ करना चाहेगा, बहुत ज़्यादा क्रूअल कुछ करना चाहेगा, किसी को भी हार्म पहुंचा देगा, बिल्कुल सिंपैथेटिक नहीं है, बहुत ज़्यादा क्रूअल है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव है।
हेड सिम्टम्स में देखेंगे इन मैरास्मस, अब क्या है, दुबला पतला है तो कैसा होगा सर, वीक होगा, हेड वीक होगा, कांट होल्ड इट अप, मत, मतलब उसकी जो गर्दन है वो क्या है, बहुत कमज़ोर है, जो हेड है उसको भी संभाल नहीं पाएगा, head weak can't hold it up. और ये किसमें और देखने को मिलता है, एथ्यूजा में भी हमें ऐसा देखने को मिलता है, एथ्यूजा में। फेस देखेंगे तो फेस में क्या है, ओल्ड पेल रिंकल्ड, बुढ़ों जैसा इसका चेहरा हो जाएगा, झुर्रियोंदार, मेस्टाइटिस की कंडीशन में भी देते हैं, ठीक है। रिंकल्ड और किसमें देखने को मिलेगा, ओपियम में। पर हमें इंपॉर्टेंट चीज़ें ज़्यादा ध्यान रखनी है, जैसे अपोजिट कौन कौन सी थी, लाइकोपोडियम, नेट्रम्यूर और सोराइनम। और मेरास्मस और किसमें हो रहा था, आयोडम, सेनिकुला और ट्यूबरकुलम। और इसी के साथ हेड वीक है और होल्ड नहीं कर पाएगा, किसमें देखने को मिलेगा, इथ्यूसा में, ठीक है। अब देखते हैं एब्डोमेन। एब्डोमेन में क्या है, ये इंपॉर्टेंट सिम्टम है, ऊजिंग मिलेगी ब्लड और म्यूकस की, कहाँ से, अम्बिलिकस से। ये बहुत कम केसेस में हमें ऐसा देखने को मिलेगा, जब भी देखने को मिले हमें एक बार में याद आना चाहिए Abrotanum. और किसमें होता है, और कैल्केरिया फॉस में भी ये देखने को मिलता है, पर Abrotanum में भी है। ये बोरिक की लाइन है। जीआईटी, जीआईटी में देखेंगे रेवेनस हंगर, बहुत ज़्यादा भूख लगेगी उसे, losing flesh white eating well, खाते खाते भी फ्लैश लूज कर रहा है। और किसमें देखने को मिलेगा ये, आयोडम, नेट्रम्यूर, सेनिकुला, ट्यूबरकुलम। तो ये चार मेडिसिन तो हमें हमेशा याद रखनी है, आयोडीन, सेनिकुला, ट्यूबरकुलम और नेटम्यूर। यहाँ पर मेरास्मस भी है, अच्छा खा भी रहा है तब भी नहीं लग रहा। ऑल्टरनेट कॉन्स्टिपेशन और डायरिया, कभी कॉन्स्टिपेशन कभी डायरिया, कभी कॉन्स्टिपेशन कभी डायरिया। लेंटेरिया, लेंटेरिया हम देख चुके हैं, अनडाइजेस्टेड फूड पास हो जाएगा स्टूल से। Stomach feel as if something in water, और पेट में क्या लगेगा कि as if swimming in water, ऐसा लगेगा कि पेट में अंदर पानी भरा है और पेट उसमें तैर रहा है, ठीक है। एक्सट्रीमिटीज़ में पेन, अब रूमेटिज्म में हमें तीन चीज़ें याद रखनी है मेन, मेरास्मस है, मेटास्टेसिस है और रूमेटिज्म है। मेरास्मस है तो हर जगह दुबला पतला है, गर्दन वीक है, इलनेचर्ड है, इरिटेबल है। और फिर दूसरा था मेटास्टेसिस, मतलब कभी कॉन्स्टिपेशन कभी डायरिया, ऑल्टरनेट हो रहे हैं सिम्टम्स। अब तीसरा है रूमेटिज्म। रूमेटिज्म है तो क्या होगा, लिम्स अफेक्ट होंगी, painful contraction of limbs, limbs में दर्द होगा फ्रॉम क्रैम्प्स और फॉलोइंग कोलिक। कोलिक और क्रैम्प्स की वजह से पेट भी दिक्कत दे रहा है, तो अगर पेट में कोई दिक्कत होगी तो भी लिम्स में दिक्कत होगी, ठीक है। अब रूमेटिज्म देखते हैं। For excessive pain before swelling commences, swelling के आने से पहले ही दर्द होगा, मतलब स्वेलिंग बाद में आएगी, पेन, पेन पहले दिखेगा। अगर पेशेंट से पूछोगे तो क्या, अगर सूजन भी है उसके तो आप पूछोगे कि ये कब से सूजन, तो वो कहेगा डॉक्टर साहब दर्द तो बहुत दिन से हो रहा है लेकिन सूजन बाद में आई है। From suddenly check diarrhoea, suddenly check diarrhoea मतलब अब रूमेटिज्म की कंप्लेन कहाँ से आ रही है, हमने इंट्रो में ही पढ़ा था कि सडनली चेक डायरिया मतलब अचानक से पहले डायरिया होगा, डायरिया की वजह से फिर क्या रूमेटिज्म देखने को मिलेगा। और other secretion alternate with haemorrhoids with dysentery, और जो भी सीक्रेशन हैं वो ऑल्टरनेट करेंगे, कभी हेमरॉइड से कभी डिसेंट्री से, मतलब सब हर जगह मेटास्टेसिस देखने को मिलेगी, सारे सिम्टम्स ऑल्टरनेट करेंगे।
गाउट जॉइंट स्टिफ होंगे, स्वेलन होंगे with pricking sensation, pricking sensation होगा। रिस्ट और एंकल जॉइंट्स पेनफुल होंगे और इन्फ्लेम्ड होंगे। अब आगे देखते हैं। Very lame and sore all over, पूरी बॉडी लेम होगी और पूरी बॉडी में दर्द होगा, हर जगह लेम और सोरनेस मिलेगी। Marasmus of lower extremities only. अब हमने देखा कि सबसे पहले क्या होगा, लेग्स अफेक्ट होंगी, उसके बाद अपर बॉडी अफेक्ट होगी, तो लेग्स में देखने को मिलेगा। Fever, great weakness and prostration, बहुत ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा प्रोस्ट्रेशन होगा, मतलब कमजोरी रहेगी। हेक्टिक फीवर में देते हैं। हेक्टिक फीवर क्या है, sustain fever with little change in temperature, मतलब फीवर बना रह रहा है, जा ही नहीं रहा है, थोड़ा थोड़ा थोड़ा, मतलब बहुत कम टेम्परेचर में चेंज आ रहा है, कभी पॉइंट थ्री डिग्री ऊपर हो गया, कभी नीचे हो गया, और क्या हो रहा है, सस्टेन रह रहा है, तो हम उसे हेक्टिक फीवर बोलते हैं। तो हेक्टिक फीवर के लिए अच्छी रेमेडी है कौन सी, Abrotanum. Children unable to stand, अब बुखार भी आ रहा है, मैरास्मस भी है, बहुत ज़्यादा वीक है, टांगें पतली हैं, तो खड़ा कैसे हो पाएगा, तो अनेबल टू स्टैंड। स्किन कैसी है, स्किन में देखने को मिलेंगे इचिंग चिलब्लेन्स। चिलब्लेन्स हमने पढ़ा था, चिलब्लेन्स में देते हैं। अब चिलब्लेन्स क्या है कि हाथ और पैर में कोल्ड के एक्सपोजर की वजह से इन्फ्लेमेशन हो जाता है, वो पार्ट बहुत इन्फ्लेम हो जाता है, वहाँ इचिंग होती है, तो उसे इचिंग चिलब्लेन्स बोला है। और अगेरिकस के लिए, अगेरिकस भी इसके लिए अच्छी मेडिसिन है। बैक देखेंगे, लेम वीक पेनफुल, जो बैक है वो लेमनेस देखने को मिलेगी, वीक होगी, पेनफुल होगी। मोडेलिटीज़ क्या है, अब बेटर किससे हो रहा है और एग्रावेट किससे हो रहा है, तो एग्रावेट किससे हो रहा है, कोल्ड एयर से, चेक्ड सीक्रेशन से नाइट में, और बेटर किससे होगा, मोशन से, उसे आराम मिलेगा। तो ये थी Abrotanum. अब इसमें एक कुछ कंपैरिजन्स दिए थे, हमने पढ़ी थी चार मेडिसिन जो कॉमनली पढ़ी थी, आयोडम, सैनिकुला, ट्यूबरकुलिनम और नेटम्यूर। नेटम्यूर में क्या था, अपर बॉडी का मैरास्मस देखने को मिल रहा था ज़्यादा, अपर बॉडी अफेक्टेड थी लाइकोपोडियम नेटम्यूर में। यहाँ पर लोअर बॉडी अफेक्टेड है। अब कंपैरिजन देख लेते हैं एक बार। सैनिकुला, इमेशिएशन कैसा होगा, प्रोग्रेसिव होगा, ग्रीजी, ओल्ड डर्टी लुक। तो सैनिकुला में क्या है, इमेशिएशन वहाँ भी प्रोग्रेसिव होगा, ग्रीजी ओल्ड डर्टी लुक होगा। यहाँ पर कैसा था, ओल्ड रिंकल्ड था। उसी के साथ साथ ब्राउननेस भी होगा। Skin about neck wrinkled hangs in fold, और स्किन कैसी होगी, जो नेक के आसपास होगी वो फोल्ड्स में होगी। Abrotanum में भी ये फीचर दिया है, हम पढ़ना भूल गए। स्किन कैसी होगी, फ्लेवी होगी and hangs loose in folds, और लटकेगी फोल्ड्स में, लूज होगी, इतनी लूज होगी कि इतनी फ्लेवी और लूज होगी कि लटकेगी। उसके बाद ट्यूबरकुलिनम देखते हैं, इमेशिएशन होगा थ्रू ईटिंग वेल, उसमें भी अच्छा खाने से इमेशिएशन होगा। स्किन यहाँ पर भी फ्लेवी होगी, सॉफ्ट होगी, लूज होगी, लेकिन स्ट्रेंथ और स्ट्रेंथ नहीं होगी। And hangs loose in folds of neck, और ये किसमें, नेटम्यूर और सैनिकुला में भी देखने को मिलता है। तो नेटम्यूर, सैनिकुला और Abrotanum और ट्यूबरकुलिनम, चारों चारों में ही जो नेक की जो स्किन होगी वो किसमें, फोल्ड्स में फोल्ड्स देखने को मिलेंगे, लूज होगी और हैंग करेगी। ठीक है, नोट क्या है, rheumatic symptoms connected with GIT. ये हम देख चुके हैं कि रूमेटिज्म किससे आ रहा है, चेक डायरिया से आ रहा है, तो जीआईटी से कनेक्ट है। अब एक बार डिफरेंस देख लेते हैं Abrotanum और आयोडम में। Abrotanum कैसा होगा, चिली होगा, आयोडम कैसा होगा, हॉट होगा। Abrotanum में क्या ट्यूबरकुलर डायोथीसिस है, आयोडम में क्या ट्यूबरकुलस और स्क्रॉफुलस डायोथीसिस है। Abrotanum में मार्क्ड इमेशिएशन देखने को मिलेगा, स्पेशली ऑफ लेग्स, लेकिन आयोडम में क्या होगा, इमेशिएशन तो होगा लेकिन पूरी बॉडी का होगा आयोडम में। वीकनेस, Abrotanum में वीकनेस देखने को मिलेगी, कांट होल्ड हेड, हेड को होल्ड नहीं कर पाएगा। यहाँ पर क्या है, हाइपरट्रॉफी देखने को मिलेगी ग्लैंड्स की और इंड्यूरेशन देखने को मिलेगा। तो आयोडम और Abrotanum में जो मेन डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है वो क्या है, यहाँ पर ग्लैंड्स भी अफेक्ट हो रही हैं, ग्लैंड्स की हाइपरट्रॉफी हो रही है, इंड्यूरेशन हो रहा है। ठीक है, और Abrotanum में क्या है, रेवेनस हंगर होगी, losing flesh while eating well. यहाँ पर भी होगा, आयोडम में भी रेवेनस हंगर होगी, lose flesh with great appetite, ज़्यादा खाएगा तब भी फ्लैश लूज करेगा, ये दोनों में सेम है। लेकिन आयोडम का एक मार्क्ड फीचर है कि इसमें मार्क्ड थर्स्ट होगी, प्यास बहुत ज़्यादा होगी। तो ये थी हमारी Abrotanum, कंप्लीट हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आप चैनल।